हाय फ्रेंड्स, हम बात कर रहे हैं भारत बनाम दक्षिण अफ्रीका सीरीज के बारे में। और हालांकि कप्तान कोहली का ये मानना है कि टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के साल पर वनडे सीरीज पर ज़्यादा ध्यान नहीं होता, लेकिन फिर भी अगर सीरीज घरेलू मैदान पर हो तो दबाव तो होता ही है, फिर चाहे वो फैंस का दबाव हो, मीडिया का दबाव हो या फिर खिलाड़ियों की खुद अपने आप से अपेक्षाएं हों, ये सब बहुत ज़्यादा होती हैं। तो इस तीन मैच की वनडे सीरीज पर हम गौर करेंगे। सिर्फ पांच पॉइंट्स हम आपको बताएंगे, वो ऐसे पॉइंट्स हैं जिनका इस सीरीज पर काफ़ी हद तक जो नतीजा है वो निर्भर करेगा। सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे पॉइंट नंबर पांच से, और वो एक ऐसी चीज है जिसकी चर्चा सिर्फ क्रिकेट के मैदान पर नहीं पूरी दुनिया में हो रही है, वो है कोरोना वायरस। कोरोना वायरस के चलते इस सीरीज पर खतरे के बादल जो हैं वो मंडरा जरूर रहे थे, लेकिन अब सीरीज हो रही है क्योंकि दक्षिण अफ्रीका ने यहाँ का पूरा मुआयना किया, उन्होंने अपनी एक टीम को यहाँ पर भेजा जिसने ध्यान से देखा कि आ, क्या हालात भारत में ठीक हैं खेलने के लिए, और उसके बाद ये फैसला लिया गया कि तीन मैच की वनडे सीरीज ज़रूर खेली जाएगी। इसके अलावा कुछ प्रिकॉशंस दक्षिण अफ्रीका की टीम ले रही है, उनमें से एक ये है कि उनके जो हेड ऑफ मेडिकल स्टाफ हैं वो टीम के साथ ट्रैवल कर रहे हैं। उसके अलावा आमतौर पर हमने देखा है जो टीमें आती हैं वो डोमेस्टिक फ्लाइट्स लेती हैं, लेकिन इस बार चार्टर्ड फ्लाइट में जो दक्षिण अफ्रीका की टीम है वो ट्रैवल कर रही है। एक अहम चीज़ जिसको गौर किया गया था, जिसके बाद ये सीरीज़ को ग्रीन लाइट मिली, वो ये था कि तीन जगह जहां ये मैचेस खेले जा रहे हैं, यानी कि धर्मशाला, लखनऊ और फिर कोलकाता, ये तीन ऐसे शहर हैं जहां पर एक भी कोरोना वायरस का केस नहीं आया है। तो इन चीज़ों के मद्देनज़र ये सीरीज हो रही है। इसके अलावा दोनों खिलाड़ी जो थे टीम के, जो आए यहां पर चर्चा करने मीडिया से धर्मशाला में, उनका मानना था कि बाकी प्रिकॉशंस वो ज़रूर ले रहे हैं। एक सवाल प्रेस कॉन्फ्रेंस में पूछा गया कि अक्सर हम देखते हैं खिलाड़ी थूक लगाते हैं गेंद पर शाइन बनाने के लिए, उसके लिए आप क्या करेंगे? भुवनेश्वर कुमार जो भारत की तरफ से आए थे, उनका मानना था कि नहीं, वो तो एक खेल का हिस्सा है और अगर हम वो नहीं लगाते, शाइन नहीं रहेगी, स्विंग नहीं होगी, तो फिर आप ही लोग हमारी आलोचना करेंगे, तो हम ये ज़रूर करेंगे। हाँ, अगर हमें बोला जाता है ऐसा ना करें तो फिर हम नहीं करेंगे, लेकिन फिलहाल ऐसा उनको कोई निर्देश नहीं दिया गया है। उसके अलावा Quinton de Kock जो दक्षिण अफ्रीका के कप्तान है वो आए थे, उनसे जब ये सवाल पूछा गया उन्हें उन्होंने कहा नहीं, हम ये ज़रूर थूक लगा के शाइन करेंगे। वो इसलिए क्योंकि दोनों टीम के जो खिलाड़ी हैं उनमें से कोई भी खिलाड़ी इस वक्त बीमार नहीं है, कोई भी संकेत नहीं है कि किसी भी खिलाड़ी को कोरोना वायरस है। तो जब सारे खिलाड़ी हेल्दी हैं तो फिर ये चीज़ों का इस्तेमाल क्यों ना किया जाए।
पॉइंट नंबर चार, वो है मोमेंटम। मोमेंटम एक ऐसा शब्द है जो क्रिकेट नहीं, खेल में काफ़ी इस्तेमाल किया जाता है। और अगर हम एक साल पहले बात करते हैं ना वर्ल्ड कप के दौरान, तो शायद मोमेंटम पूरी तरह भारत की तरफ था, क्योंकि दक्षिण अफ्रीका की टीम का हमने प्रदर्शन देखा वर्ल्ड कप में आ, बिल्कुल वैसा नहीं था जैसे वो पिछले वर्ल्ड कप में करते आए। लेकिन अब हालात थोड़े से ज़रूर बदल गए हैं। दक्षिण अफ्रीका ने हाल ही में अपने घर पर खेलते हुए ऑस्ट्रेलिया को वनडे सीरीज में तीन शून्य से हराया था, और वो भी एक ऐसी कोई कमजोर ऑस्ट्रेलियाई टीम नहीं, बहुत ही मजबूत ऑस्ट्रेलियाई टीम को उन्होंने तीन शून्य से हराया। भारत दूसरी तरफ अगर आप देखें New Zealand में अभी वनडे सीरीज तीन शून्य से हार के आया है। तो मोमेंटम का जहां तक सवाल है वो दक्षिण अफ्रीका के साथ है। दो खिलाड़ियों का यहां पर मैं नाम लूंगा दक्षिण अफ्रीका के, जिस पर आपकी नजर होनी चाहिए। उनमें से एक है यानेमन मलान। इनके बारे में शायद ज्यादा भारतीय फैंस नहीं जाते। उन्होंने अपना डेब्यू किया था इसी ऑस्ट्रेलियाई सीरीज में। पहले मैच में तो वो गोल्डन डक पर आउट हो गए थे, लेकिन दूसरे मैच में उन्होंने नाबाद एक सौ उनतीस रन बनाए थे जो मैच विनिंग साबित हुए। तो ये बहुत अच्छे फॉर्म में नजर आ रहे हैं। उसके अलावा दूसरा नाम है, इनसे आप वाकिफ हैं जितने भी भारतीय फैंस हैं, हेनरिक क्लासन, क्योंकि हमें याद है वो जो टी ट्वेंटी खेला गया था सेंचुरियन में, वहां उन्होंने बड़ी पिटाई की थी, खासतौर पर युजवेंद्र चहल की। बारह गेंदों में इकतालीस रन युजवेंद्र चहल की गेंदबाजी पर उन्होंने बनाए थे। लेकिन उसके बाद उतने अच्छे प्रदर्शन के बाद थोड़ा सा उनका फॉर्म नीचे गिरा है। दो साल तक वो आउट ऑफ फॉर्म रहे, लेकिन अब उन्होंने वापस फॉर्म जाकर पकड़ा है। ऑस्ट्रेलिया इस सीरीज में तीनों मैच में उन्होंने 50 से ऊपर रन बनाए थे, अर्धशतक तो बनाया था, एक मैच में उन्होंने सैकड़ा भी जड़ दिया था। तो अब हेनरिक क्लासन फॉर्म में नजर आ रहे हैं। तो मोमेंटम की जहां तक बात है वो दक्षिण अफ्रीका के साथ है। लेकिन यहां एक चीज आपको जो रेड हेरिंग है वो मुझे देना पड़ेगा, वो ये है कि अब मुकाबला भारत में है। भारत जो हारी थी वो विदेशी जमीन पर हारी थी, दक्षिण अफ्रीका जो सीरीज जीती है अपने घर पर जीती है। अब क्योंकि भारत में ये मुकाबला हो रहा है तो फिर भी भारतीय टीम, चाहे मोमेंटम ना हो, फिर भी भारतीय टीम फेवरेट यहां पर जाएगी। पॉइंट नंबर तीन है और इसमें हम तीन खिलाड़ियों की चर्चा करेंगे जो अब वनडे टीम में वापसी कर रहे हैं। एक है हार्दिक पांड्या, जिनको वर्ल्ड कप के बाद हमने ज़्यादा नहीं देखा है। उसके बाद है भुवनेश्वर कुमार जो खेल रहे थे लेकिन चोटग्रस्त होते रहे, वो बाहर गए। और तीसरे शिखर धवन जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ वर्ल्ड कप मैच में इंजर्ड हुए थे, वापसी करी, फिर कुछ ना कुछ उनको इंजरी हुई है। तो जहां तक हमें संकेत मिल रहे हैं तीनों फिट हैं। जहां तक हार्दिक पांड्या की बैक का सवाल है वो पूरी तरह से फिट है। शोल्डर प्रॉब्लम शिखर धवन को थी, वो भी पूरी तरह से फिट है। भुवनेश्वर कुमार का हर्निया का ऑपरेशन हुआ था, वो भी फिट है, क्योंकि इन तीनों खिलाड़ियों ने एक इनविटेशनल टी ट्वेंटी टूर्नामेंट जो मुंबई में चल रहा था उसमें भाग लिया। हार्दिक पांड्या ने तो खास तौर पर अच्छा प्रदर्शन भी किया। भुवनेश्वर कुमार से पूछा गया उनके फॉर्म के बारे में, उनका कहना था नहीं, उन्होंने जो ये टूर्नामेंट खेला है उनसे वो पूरी तरह से मैच फिट है, बाकी दोनों खिलाड़ी भी पूरी तरह से मैच फिट हैं। तो इन खिलाड़ियों का कैसा प्रदर्शन रहता है इस पर सबकी नजर होगी।
चलिए पॉइंट नंबर दो पर अब हम नजर डालते हैं और ये आ, हम बात कर रहे थे उन खिलाड़ियों की इससे पहले जो वापसी कर रहे हैं। पॉइंट नंबर दो में हम बात करेंगे जो खिलाड़ी यहाँ पर नहीं है और उनका नाम है Rohit Sharma, क्योंकि Rohit Sharma जब New Zealand में नहीं थे तो हमने देखा भारतीय टीम का क्या हाल हुआ वनडे सीरीज में, अब भी वो नहीं है। उनकी जगह कौन लेगा? फिर दो दावेदार हैं आपके पास, आपके पास गिल हैं और आपके पास पृथ्वी शॉ हैं। शुभमन गिल के साथ जाएंगे, पृथ्वी शॉ के साथ जाएंगे। फिलहाल जो फेवरेट लग रहे हैं ओपन करने के लिए शिखर के साथ, वो तो जाहिर तौर पर पृथ्वी शॉ ही नजर आ रहे हैं। आ, हमने देखा कि New Zealand में जो वनडे खेले गए थे, स्टार्ट अच्छा लिया, उसके आगे जाके वो कुछ खास रन नहीं बना पाए। फिर टेस्ट सीरीज भी कुछ खास नहीं गई, लेकिन ये उनको थोड़ा सा बेनिफिट ऑफ डाउट देना चाहिए कि विदेशी ज़मीन पर ज़्यादातर बल्लेबाज रन नहीं बना रहे थे, घरेलू ज़मीन पर भी उनको मौका देना चाहिए। एक बार आप अच्छा मौका दें, देखें कि वो प्रदर्शन कर पा रहे हैं या नहीं, फिर उनके फ्यूचर पर कॉल लें। तो इस लिहाज से लगता है पृथ्वी शॉ ही स्टार्ट करेंगे। शुभमन गिल का जहां तक सवाल है, वो मिडिल ऑर्डर में भी खेलने को तैयार हुए हैं, लेकिन फिलहाल भारतीय टीम का जो मिडिल ऑर्डर है ना, वहां पर कोई जगह नहीं बनती। अब मनीष पांडे फॉर्म में आ गए हैं, रविंद्र जडेजा भी बल्ले के साथ रन बना रहे हैं और हार्दिक पांड्या तक लौट आए हैं, तो मिडिल ऑर्डर में तो उनके लिए कोई जगह नहीं है, तो फिर से शुभमन गिल को बाहर बैठना पड़ेगा। इसके बाद अब आते हैं पॉइंट नंबर वन पर, और ये एक ऐसी चीज़ है जिस पर ना आपका किसी तरह का वश चलता है, ना मीडिया का और ना खिलाड़ियों का। ये एक ऐसी चीज़ है जो आपके अरमानों पर पानी फेर सकती है, क्वाइट लिटरली। और ये है हमारा पॉइंट नंबर वन, यानी बारिश का खतरा। जो इस वक्त वेदर रिपोर्ट आ रही है धर्मशाला से, उसके मुताबिक आज यानी मैच से एक दिन पहले पूरी रात बारिश होगी। मैच के दिन दिन में थोड़ा सा मौसम खुला होगा, लेकिन फिर दोपहर को 12 बजे से बारिश के संकेत हैं। आ, करीब एक बजे मुकाबला शुरू होना है। अगर 12 बजे बारिश होगी तो क्या एक बजे मैच शुरू हो पाएगा? ऐसा नहीं लगता। उसके बाद भी थोड़े से ड्राई स्पेल हैं, लेकिन लगातार बारिश के फिर आगे संकेत हैं, यानी पूरे दिन बारिश होती रहेगी लगभग 10 बजे तक, और वही क्लोजिंग टाइम है इस मुकाबले का। तो ऐसा बिल्कुल मुमकिन नहीं नजर आ रहा फिलहाल जो वेदर अपडेट है कि पूरे 50 ओवर का खेल हमको देखने को मिल सकता है। शॉर्टन गेम देखने को मिले, 20 ओवर आपको पता है मैंडेटरी होने चाहिए, फिर आप उसको एक ऑफिशियल मैच का दर्जा दे सकते हैं। लेकिन फिलहाल वेदर रिपोर्ट क्या 20 ओवर हो पाएंगे वो भी अभी आ, से हम पूरी तरह से पक्की तरह से नहीं कह सकते, क्योंकि इतनी अच्छी वेदर रिपोर्ट नहीं है। अच्छी बात यह है, जाते जाते अच्छी बात यह है कि आगे आने वाले जो दो वनडे मैच हैं जो लखनऊ और कोलकाता में खेले जाएंगे, वहां बारिश के आसार कम है, तो कम से कम वहां पर तो आपको मुकाबला देखने को मिलेगा ही।